बालो जिले में सोमवार को एक बड़ी घटना हो गई, ग्राम भैस बोड के आंगनबाडी केंदर की छट टाइल्स कीरने से चार बच्चे घायल हो गए, सभी घायल बच्चों को अस्पताल में भरती कराई गया है ग्राम भैस बोड के आंगनबाडी केंदर में 29 बच्चे पढ़ाई कर रहे थे, इस दवरान अचानक छट पर लगा टाइल्स बच्चों पर गिर पड़ा, इससे चार बच्चों को गंभीर रूप से चोटे आई है, साथी सभी घायल बच्चों को इलाज के लिए अस्पताल म भरती करा गया है, घटना के सूझना मिलते ही पुलिस सहीद प्रशासनी कमला मौके पर पहुंचा, बताय जा रहा है कि एक साल पहले ही आंगनबाडी बना है और अब इसके टाइल्स उखरने से लगे हैं, इससे आंगनबाडी निर्मान की गुनवत्ता पर कई सवाल उठते देखे जा रहे हैं, घटना को लेकर महिला इवं बाल विकास मंत्री अनिला बेडिया ने बालोत के भैस बोर्ड आंगनबाडी केंदर में बच्चों के घायल हुने की खबर को गंभीरता से लेते हैं भी कलेक्टर को घटना की जाज कर दोशियों के विरुत कारवाई करने क के लिए निदेश दे हैं, बहराल घायल वच्चों का हिलाज हॉस्पिटल में जारी है, बीरो रिपोर्ट ग्रेंड एसेन निउस